Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जेईई मेन का सेशन टू का एग्जाम मार्च 16, 17, 18 को कंडक्ट हो चुका है। इस वीडियो में हम ये चर्चा करेंगे कि इन तीनों दिनों में दोनों शिफ्टों में ओवरऑल पेपर का डिफिकल्टी लेवल कैसा रहा है, जिससे हमें एक आइडिया हो जाएगा कि नीट 21 का पेपर कैसा रह सकता है। इन तीनों दिनों के दोनों शिफ्ट में ओवरऑल पेपर की बात करें तो physics moderate, chemistry and math easy to moderate रहा है। ध्यान रहे, मैं यहाँ पर ओवरऑल एवरेज की बात कर रहा हूँ तीनों दिन की। पेपर एनसीईआरटी बेस्ड था, ज़्यादातर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के कंसेप्ट बेस्ड थे। ऐसा ही पेपर जेईई मेन के सेशन वन का था। कहने का मतलब यह है कि एनटीए पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल चेंज नहीं कर रहा है। जैसा प्रीवियस पेपर आए हैं वैसे ही पेपर अभी भी आ रहे हैं। इन सबको देखते हुए ये अनुमान लगा सकते हैं कि एनटीए नीट 21 का जो पेपर है उसका डिफ़िकल्टी लेवल भी इस बार कोई चेंज नहीं करेगा। ये नीट 2019 और नीट 2020 का एवरेज पेपर ही रहेगा। एक बात बिल्कुल दावे के साथ कही जा सकती है कि नीट 21 का पेपर एनसीईआरटी बेस्ड रहेगा और प्रीवियस ईयर से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि प्रीवियस ईयर के कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे। तो दोस्तो, आपको जरा भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नीट 21 का पेपर कैसा रहेगा, यह 2019 और 20 का एवरेज पेपर ही रहेगा। आपको बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, फिर आपको बेस्ट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन से कोई वंचित नहीं कर सकता। अभी आपके पास समय है, इस समय का सदुपयोग करें। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आपके मन के अंदर एक जो डर बैठा हुआ है कि पता नहीं पेपर कैसा आएगा, वो ये डर ख़त्म करने के लिए मैंने आपको ये एग्जाम्पल भी दिया है जेईई मेन का, ये बताया भी है, हमने देखा भी है कि जेईई मेन के जैसे प्रीवियस ईयर के पेपर आए हैं वैसे ही पेपर अभी आ रहे हैं। तो मैं आपको फिर से बता देता हूं कि पेपर पहले जैसा ही आएगा। आप जब एक अगस्त को पाँच बजे पेपर देकर एग्जाम हॉल से बाहर निकलेंगे तब मेरी बात आपको याद आएगी कि पेपर तो वैसा ही आया है जैसा chopra सर ने बोला था। तो आप बेवजह ही डरने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए एक वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि पेपर के डिफ़िकल्टी लेवल में कोई चेंजिंग नहीं होगी। मेहनत करें, आपका इस बार अवश्य ही अच्छा स्कोर आएगा। Best of luck.